तो आप सभी का स्वागत है यार इस वीडियो में और आज की वीडियो में हम जानेंगे फिर ऑन ऑन कैंपस जॉब्स और ऑफ़ कैंपस जॉब में क्या मेजर डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है? तो my name is Shiva Agrahari and I did my BTech from KIET group of institution Ghaziabad और जो कि मेरी ब्रांच थी वो कंप्यूटर साइंस थी और मैंने अपनी बीटेक जो ख़त्म की थी वो 2024 में ख़त्म की थी। और I crack three off campus job and one on campus job so मेरे को दोनों का थोड़ा थोड़ा एक्सपीरियंस है। तो आज अपने एक्सपीरियंस के साथ ही मैं इसमें वीडियो में बताऊँगा कि क्या क्या चीज़ें चीज़ें होती हैं और क्या क्या चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है? सबसे पहले हम जाते हैं question that can that answer in this video question that answered in this video सबसे पहले हमें कौन कौन सी स्किल सीखनी चाहिए ऑन कैंपस जॉब के लिए और ऑफ़ कैंपस जॉब के लिए, क्योंकि यार दोनों में थोड़ा थोड़ा चीज़ें का डिफरेंस होता है। उसके बाद हमें देखना है कि ऑन कैंपस जॉब में कैसे अप्लाई करते हैं, वो तो सिंपल होता है, और ऑफ़ कैंपस जॉब में कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है? ऑफ़ कैंपस जॉब का थोड़ा सा टफ होता है एंड ऑन कैंपस में तुम्हें तो सिंपल फॉर्म भर देना है। और उसमें बाद हम एक वीडियो पे आएँगे कि कौन सा बेस्ट होता है, हमें बेस्ट ऑन कैंपस होता है या फिर ऑफ़ कैंपस होता है, ठीक है यार? वीडियो बने रहे तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं स्किल्स के ऊपर, ठीक है? तो यार स्किल्स जो होती हैं सबसे पहले ऑन कैंपस की ये स्किल्स हैं, ऑफ़ कैंपस ही मत देखना, मैं ऑफ़ कैंपस के ऊपर मैं आ जाता हूँ। <laughs> ठीक है, तो ऑन कैंपस के लिए हम देखते हैं सबसे पहले एप्टीट्यूड तुम्हारा होना चाहिए। एप्टीट्यूड क्योंकि यार जो ऑन कैंपस का जो ओए होता है उसमें से एप्टीट्यूड क्वेश्चंस पूछते हैं और जो कंप्यूटर फंडामेंटल के क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू में, तो तुम्हारा एप्टीट्यूड और कंप्यूटर फंडामेंटल मस्ट होता है ऑन कैंपस जॉब के लिए। उसके बाद तुम्हें D B M S, OOPS, S Q L, operating system, C N मतलब कंप्यूटर नेटवर्क, जो ये सब्जेक्ट होते हैं उनकी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि यार ऑन कैंपस जो कंपनीज आती हैं ना वो बेसिकली एस डी प्रोफाइल के लिए होती है, नॉट कोई स्पेसिफिक रोल नहीं होता है कि वेब डेवलपर या फिर फ्रंट एंड या फिर बैक एंड, वो बस उठा जाती है बच्चे, फिर उनको इंटर्न कराती है, देन फिर उनको रोल कर रोल देती है, ठीक है। तो उनका कुछ कंफर्म नहीं होता है कि तुम्हें फ्रंट एंड में जाना है, बैक एंड में जाना है या फिर डेवऑप्स या फिर कुछ भी, वो बस केवल एक कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट को लेने आती है एज एस डी के लिए, ठीक है। तो उनको कंप्यूटर फंडामेंटल भी चाहिए होते हैं, उनका थोड़ा सा एप्टीट्यूड वाला बंदे भी चाहिए, तो उनको फंड, और उसके बाद तुम्हें उनको डीएसए वाला भी चाहिए उनको, और ऐसा बंदा चाहिए जिन्होंने प्रोजेक्ट पे भी काम कर रखा हो, ठीक है। तो उनको कंप्लीट ओवरऑल पैकेज चाहिए होता है भैया, ठीक है। अगर हम बात करें ऑफ कैंपस क्या, ऑफ कैंपस सर काफ़ी चीज़ों में डिपेंड करता है, जैसे कि कुछ कुछ कंपनीज़ में केवल डीएसए नॉलेज होनी चाहिए, जैसे कि बड़ी बड़ी जो कंपनीज़ होती हैं, जैसे कि मैं बता रहा हूँ जुपी, एस्ट्रोटॉक, जो जो मतलब इस टाइप की कंपनीज होती है ना, जैसे जुपी और एस्ट्रोटॉक में मेरे अभी दोस्त गए हैं, वहाँ पे केवल डी डी एस ए राउंड्स हुए होते हैं, ठीक है। तो डी एस ए राउंड में कुछ कुछ होते हैं, उसके बाद कुछ कुछ स्टार्टअप्स होते हैं, वो केवल तुम्हारे डोमेन नॉलेज के हिसाब से लेते हैं, जैसे कि जैसे मुझे फ्लटर आती है और कहीं किसी स्टार्टअप में फ्लटर ओपनिंग हुई है तो मेरे प्रोजेक्ट्स जो मैंने प्रोजेक्ट बनाए हैं उसके ऊपर क्वेश्चंस होते हैं, मेरी क्या डोमेन नॉलेज है उसके ऊपर क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है? मैंने उस पर्टिकुलर फ़ील्ड में इंटर्नशिप करी है नहीं करी है उसके ऊपर क्वेश्चन होते हैं, ठीक है? इंटर्नशिप में क्या करा है, किस टाइप के प्रोजेक्ट बनाया है उसके ऊपर क्वेश्चन होते हैं। कुछ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं कि अगर हम फ्लटर अगर हम फ्लटर में ये चीज़ बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, ठीक है? तो बेसिकली वो डोमेन नॉलेज पे क्वेश्चंस होते हैं जो स्टार्टअप टाइप की कंपनीज़ होती है, उनको क्योंकि उनको डे वन से ऐसा बंदा चाहिए जो कि कोड लिख सके आगे, ठीक है? उनको वो ज़्यादा सिखाते नहीं बट लेकिन स्टार्टअप में तुम्हें सीखने को काफ़ी कुछ मिलता है। उसके बाद हम बात करते हैं हाउ टू अप्लाई. यार हाउ टू अप्लाई यार जो ऑन कैंपस होता है तो सिंपल होता है, कॉलेज में जाके अप्लाई करो, मतलब उनका कुछ पोर्टल होता है। देन फिर उसके बाद मिनिमम सी जी पी या फिर नो बैक का कुछ क्राइटेरिया हर कंपनी का रखती रखती नहीं रखती नहीं रखती, लेकिन आजकल तो सारी कंपनी नो बैक का क्राइटेरिया और मिनिमम सी जी पी रखती है कुछ ना कुछ। उसका ऑल सेट, ठीक है, ऑल सेट फ्रॉम स्निपेट चुरा लिया। <laughs> उसके बाद बिग कंपनीज यार प्रोग्राम देखो हाउ टू अप्लाई कैसे होता है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज होते हैं उनके जो प्रोग्राम्स होते हैं वो फेमस होते हैं काफ़ी ज़्यादा। ठीक है, जैसे गूगल के कुछ अपने प्रोग्राम्स होते हैं, फ्लिपकार्ट के कुछ अपने प्रोग्राम्स होते हैं, अमेजोन के होते हैं अपने अपने प्रोग्राम्स ना, तो तुम वो प्रोग्राम्स देख सकते हो। आ, उसके लिए तुम्हें यार कुछ कुछ एक्टिव रहना पड़ेगा तुम्हें Linkdin पे या फिर ट्विटर पे। उसके बाद तुम्हें कहाँ से अप्लाई कर सकते हो, Linkdin पे कर सकते हो, तुम्हें जॉब सेक्शन होता है वहाँ से देख सकते हो, किसी की पोस्ट देख सकते हो और कनेक्शंस देख सकते हो, ठीक है। तुम्हारे कनेक्शन में किसी ने ओपनिंग डाल रखी होगा तो वो। उसका बाद स्टॉप भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे तुम अपनी ओपनिंग्स वगैरह देख सकते हो। उसका नौकरी डॉट कॉम करके एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे ओपनिंग्स आती रहती हैं। उसका बाद इंस्टा हायर है और सबसे अच्छा चीज़ है ट्विटर। ट्विटर और Linkdin को चलाने का तरीका यार आना चाहिए। अगर तुमने ट्विटर और Linkdin पे अपनी प्रोफाइल नहीं बनाई है तो प्लीज़ जाके अपनी प्रोफाइल पहले बनाओ। तो ट्विटर Linkdin पे तुम चाहे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो चाहे तुम फोर्थ ईयर के स्टूडेंट हो, अगर तुमने Linkdin और ट्विटर को चलाना नहीं सीखा तो तुम अपनी नेटवर्किंग नहीं कर सकते हो यार। मैं एक वीडियो लेके जल्द ही आ रहा हूँ कि हाउ टू यूज़ Linkdin, क्योंकि मैंने Linkdin को काफ़ी अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया है, क्योंकि मैंने Linkdin के थ्रू ही तीन जॉब ली थी। अप्लाई तुम यहाँ ऐसे कर सकते हो एंड ऑफ कैंपस जॉब होते हैं उसमें तुम ऐसे अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद हम बात करते हैं कौन सी बेटर होती है यार। It depend upon the companies to companies. जैसे कुछ कुछ कॉलेजेस में अच्छी कंपनीज नहीं आती तो तुम्हें ऑब्वियस सी बात है ऑफ कैंपस जाना पड़ेगा, एंड कुछ कुछ कॉलेजेस में अच्छी कंपनीज आती हैं देन तुम उस कंपनी पे जा सकते हो, क्योंकि on campus is much easier than off campus, क्योंकि ऑफ कैंपस बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं उस एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए, वेयर इज ऑन कैंपस में तुम्हें उन्हीं चार पाँच सौ लोगों में थोड़ा फाइट करनी होती है, एंड ऑफ कैंपस में तुम्हें यार ऑलमोस्ट हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार जितने भी एप्लीकेंट होते हैं उनमें फाइट करनी होती है। तो इट इज़ मतलब जो अगर इस कॉम्पिटिटिवनेस की बात करें तो ऑन कैंपस थोड़ा सा आसान होता है, off campus is quite tough, क्योंकि तुम्हें अप्लाई करते हो लेकिन तुम्हें कॉल बैक केवल बहुत कम लोगों से आती है, तो ये होता है। और बेटर की बात करें, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी। अगर तुमने ऑन कैंपस कोई ऐसी ऐसी कंपनी लेकर ऑफ कैंपस तुमने गूगल फोड़ रखी है तो गूगल बेटर है। अगर तुमने ऑन कैंपस गूगल ने रखी है तो ऑफ कैंपस मतलब कि कोई बेकार मतलब कंपनी है तो गूगल ऑन कैंपस बेटर है। तो it depend upon the company to company तुम्हें कौन सी कंपनी में जाना है। And company to company C T C से मैटर नहीं करता है, वहाँ का वर्क कल्चर कैसा है, तुम्हें ग्रोथ मिल रही है नहीं मिल रही है, ये भी मैटर करता है, ठीक है। ओनली सी टी सी मैटर नहीं करता है कंपनी को जस्टिफाई करने के लिए। उसके अलावा तुम्हें वहाँ पे ग्रोथ मिल रही है नहीं मिल रही है, तुम्हारा एनवायरनमेंट कैसा है, उसके बाद काफ़ी चीज़ें मैटर करती है, ठीक है। तो यार बात आई गेस ये वीडियो यार काफ़ी सही हुआ है, ऑन कैंपस ऑफ कैंपस तुम्हारे लिए एक अच्छा एक ओवरव्यू हो गया है। बाकी अगर तुम्हें जानना है कि इंटरव्यू कैसे क्रैक करते हैं, इस वाले वीडियो में जाके तुम पता कर सकते हो कि ऐसी कौन सी ट्रिक है जिसके तुम तो अपने इंटरव्यू क्रैक कर सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय।